आज हम बात करेंगे Vikram Vedha, जो कि साउथ मूवी का रीमेक Bollywood में बना है और उसका टीज़र भी रिलीज़ हो चुका है। पर टीज़र देखकर लोगों का कहना है कि जो साउथ में दम है उतना ऋतिक और सैफ अली खान की मूवी में दम नहीं दिखा। आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Bollywood लंबे समय से साउथ की कई बड़ी बड़ी मूवियों को रीमेक बना रहा है और उनको हिट भी शो कर रहा है, पर अब ऐसा लग रहा है कि Bollywood का ज़माना जा चुका है, क्योंकि लगातार जिस तरीके से जनता Bollywood की मूवियों को बॉयकॉट कर रही है, ऐसा लगता है Bollywood पूरी तरह से डूबने वाला है। पर रीमेक बनाने में कौन रुका हुआ है? Vikram Vedha, जो कि साउथ की एक सुपर डुपर हिट मूवी है जो आर माधवन ने किया है, वैसा ही सेम टू सेम रीमेक बनाया जा रहा है ऋतिक रोशन और सैफ अली खान। दोनों ही हीरो की फ़ैन फॉलोइंग काफ़ी तगड़ी है और दोनों ही एक्शन सीन काफ़ी कर चुके हैं। ऋतिक रोशन की बात करें तो वो काफ़ी लंबे समय बाद अब पर्दे पर दिखने वाले हैं। इससे पहले उनकी हिट मूवी गई थी सुपर थर्टी, जिसमें उनका लुक बिल्कुल डिफरेंट था और उनका कैरेक्टर उनके रियल कैरेक्टर से काफ़ी अलग था, क्योंकि हमेशा से ही एक्शन मूवी, रोमांटिक मूवी करते आए हैं। पर सुपर थर्टी में एक प्रोफेसर के रोल में उनको काफ़ी लोगों ने पसंद किया है। Vikram Vedha में भी विलन टाइप में दिख रहे हैं। उनके लुक को लेकर काफ़ी फैंस क्वेश्चन कर रहे हैं कि हम जिसे एक क्यूट हीरो के रूप में देखते हैं, इसमें ऐसा विलन लुक में क्यों दिखाया जा रहा है। पर ऋतिक रोशन ने बताया कि इस मूवी के लिए उन्होंने काफ़ी मेहनत करी है। वहीं सैफ अली खान जो कि पुलिस ऑफिसर के रोल में दिखने वाले हैं, पर टीज़र में देखकर लोगों ने ये कहा कि जो दम Vikram Vedha साउथ की मूवी में था वो Bollywood की मूवी में नहीं दिख रहा है। आप बताइए आपको टीज़र कैसा लगा, कमेंट में लिख के बताइएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you दोस्तों।